Good morning students. Today we are going to learn our 11th chapter of maths and name of this chapter is money. So students, first of all take out your maths workbook and open your workbook page number 139. जैसे कि देखो बच्चों, आज हमें मैथ का ग्यारहवा लेसन जो है Money, उस लेसन को स्टार्ट करना है। और लेसन को स्टार्ट करने से पहले आपको आपकी मैथ की वर्कबुक का पेज नंबर 139 निकालना है। जैसे कि देखो बच्चों, Money, Money का मतलब क्या होता है? करेंसी, पैसा, आपको पता है। वैसे ही देखो बच्चों, जैसे कि हमारे भारत में जो करेंसी है उस करेंसी का नाम है रुपीस, और अलग-अलग देशों में अलग-अलग करेंसीज होती है। जैसे कि हमारी अमेरिका, अमेरिका देश जो है उस अमेरिका में डॉलर है। ऐसे अलग-अलग देश की करेंसी जो है वह अलग-अलग होती है। सो, हमारे भारत देश की करेंसी कौन सी है? रुपीज़। सो स्टूडेंट्स, जैसे कि देखो बच्चों, जब आप दुकान पे जाते हो और आपको कुछ चीज़ें चाहिए होती है, जैसे कि अगर आपको चॉकलेट वगैरह लेना हो तो आप दुकान पे जाकर दुकानदार से चॉकलेट लेते हो और उसके बदले उसको पैसे देते हो, देते हो ना? यस। तो वह हुआ Money, उसे कहते हैं करेंसी। ओके, सो स्टूडेंट्स देखो, we use money to purchase objects of our need. Money is in the form of coins and notes. जैसे कि देखो बच्चों, आपकी ज़रूरतों के लिए, ज़रूरतों को पूरा करने के लिए जब आप दुकान पे जाते हो और कुछ परचेस करते हो तब उसे आपको Money देना पड़ता है, पैसा देना पड़ता है, पड़ता है ना। और यह जो Money है वह अलग-अलग फॉर्म में होता है। जैसे कि हमारे भारत की जो करेंसी है वह कॉइन्स और नोट्स में डिस्ट्रीब्यूट की है। जैसे कि हमारी जो करेंसी है वह कॉइन में और नोट में पाई जाती है। In India we use rupees and पैसे, और हमारे भारत में जो करेंसी है वह रुपीज़ करेंसी है, रुपीज़ और पैसे। ओके, सो देखो बच्चों, यहाँ पर आपको कुछ कॉइन्स और नोट्स दिए हैं, जैसे कि इंडियन कॉइन्स एंड नोट्स। हमारे भारत में कौन-कौन से कॉइन्स यूज़ किए जाते हैं और नोट्स जो है वह कौन-कौन से यूज़ किए जाते हैं वह अभी आपको देखना है। जैसे कि the symbol for rupees is rupees and पैसे is P. जैसे कि देखो बच्चों, रुपीज़ का जो सिंबल है, रुपी का, वह सिंबल कौन सा है? यह। जैसे कि यह सिंबल रुपीज़ का है और पैसे के लिए पी यह अल्फाबेट यूज किया जाता है। ओके, यह आपको ध्यान में रखना है बच्चों। रुपीज़ का सिंबल कौन सा है? ये वाला, और पैसे के लिए पी यह सिंबल भी यूज किया जाता है। ओके, जैसे कि देखो बच्चों, यहाँ पर नीचे आपको कुछ कॉइन्स दिए हैं, जैसे कि 50 पैसे का कॉइन दिया है, then rupees 1 का कॉइन, then rupees 2 का कॉइन, then rupees 5 का कॉइन दिया है यहाँ पर, और लास्ट को रुपीज़ 10 का कॉइन दिया है। यह पूरे जो है वह कॉइन्स है, लेकिन कुछ नोट्स में भी यह करेंसी होती है, जैसे कि कुछ कॉइन होते हैं और कुछ कागजी नोट होते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखो बच्चों, आपको यहाँ पर कागज़ में कौन कौन सी करेंसी आती है वह आपको यहाँ पर नीचे नोट्स के रूप में, यहाँ पर आपको नोट के रूप में दी हुई है। जैसे कि देखो बच्चों, फर्स्ट यहाँ पर आपको एक नोट दी है, यह कौन सी नोट है? रुपीज़ फाइव की नोट है, very good. Then rupees ten, then rupees twenty, rupees fifty, rupees hundred, five hundred और टू हंड्रेड, ऐसे यहाँ पर आपको नोट्स दिए हैं। पहले हमने क्या दिखा? कॉइन्स। कॉइन्स में कौन कौन से कॉइन्स देखे हैं यहाँ पर? फिफ्टी पैसे का कॉइन, रुपीज़ वन का कॉइन, रुपीज़ टू, रुपीज़ फाइव और रुपीज़ टेन। और इससे पहले भी बच्चों कुछ कॉइन थे, जैसे कि फाइव पैसे का कॉइन, टेन पैसे का कॉइन, ट्वेंटी पैसे का कॉइन और ट्वेंटी फाइव पैसे का कॉइन। यह पहले ज़माने में, मतलब पहले यह करेंसी थी, लेकिन अभी, अभी यहाँ पर हमारे भारत में यह करेंसी चल रही है। ओके, तो देखो बच्चों, एक आपको बात ध्यान में रखनी है, कौन सी? जैसे कि वन रुपी में कितने पैसे होते हैं? हंड्रेड पैसे। मतलब एक रुपए में पैसे कितने होते हैं? हंड्रेड पैसे। यह बात आपको ध्यान में रखनी है। जैसे कि अभी यहाँ पर देखो, अभी हम एक्सचेंजिंग Money कैसे करते हैं वह भी आगे के पेज पर देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हमने क्या देखा? रुपीज का सिंबल कौन सा है, पैसे का सिंबल कौन सा है, then हमारे भारत में कौन कौन से कॉइन चलते हैं, then notes कौन कौन से है, यह करेंसी में देखा है। Then students open your workbook page number 140 and look on it. जैसे कि देखो बच्चों, पेज नंबर 140 पे क्या दिया है? रिमेंबर, यह बात आपको ध्यान में रखनी है। In earlier days people use coins such as five पैसे, टेन पैसे, ट्वेंटी पैसे और ट्वेंटी फाइव पैसे। जैसे कि देखो बच्चों, अर्लियर मतलब कुछ दिनों पहले, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था, फाइव पैसे का कॉइन, टेन पैसे का कॉइन, ट्वेंटी पैसे का कॉइन और ट्वेंटी फाइव पैसे का कॉइन यूज में, यूज में लाते थे, है ना। तो देखो बच्चों, अभी यहाँ पर अभी हमें देखना है एक्सचेंजिंग Money. अभी एक्सचेंजिंग Money का मतलब क्या होता है? जैसे कि वन रुपीज़ में फिफ्टी पैसे के कितने कॉइन आएंगे, then अगर आपको टू रुपीज़ का, टू रुपीज़ का एक्सचेंज लेना होता है तब आपको, आपको उसमें वन रुपीज़ के कितने कॉइन आएंगे, फिफ्टी पैसे के कितने कॉइन आएंगे, यह आपको इसमें बताना है। जैसे कि देखो बच्चों, यहाँ पर फॉर एग्जांपल एक एग्जांपल दिया है और यहाँ पर वन रुपीज़ का एक कॉइन दिया है। जैसे कि देखो टू फिफ्टी पैसे कॉइन्स टुगेदर मेक रुपीज़ वन। जैसे कि देखो बच्चों, दो फिफ्टी पैसे के जो कॉइन मतलब पचास पैसे के जो दो कॉइन है वह मिलाकर वन रुपीज़ का एक कॉइन बनता है। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है, वन रुपीज मतलब हंड्रेड पैसे। ओके, यह बात आपको ध्यान में रख-, ध्यान में रखनी है। So we can exchange a rupee one coin for two fifty paise coin, मतलब आप जो है वह एक के कॉइन को फिफ्टी पैसे के दो कॉइन में एक्सचेंज कर सकते हो। ओके, then देखो बच्चों सेकंड दिया है एग्जाम्पल आपको यहाँ पर टू रुपीज का कॉइन। अभी देखो यहाँ पर टू रुपीज का कॉइन जो है वह वन वन रुपीज के टू कॉइन उसमें एक्सचेंज होते हैं। मतलब अगर आपको दुकान में, दुकान पर भेजा और आपको बोला कि दो रुपीज के एक्सचेंज लाने के लिए, चिल्लर लाने के लिए, तो उसमें वन रुपीज के कितने कॉइन आएँगे, टू कॉइन आएँगे। अभी देखो बच्चों फिफ्टी पैसे के कॉइन कितने आएँगे फिर, देखो सबसे पहले तो आपको यह बात ध्यान में रखनी है, वन रुपी मतलब हंड्रेड पैसे। सो यहाँ पर देखो फिफ्टी पैसे के कॉइन कितने आएँगे, सबसे पहले तो आपको यह देखना पड़ेगा कि टू रुपीज में पैसे कितने आते हैं। तो टू रुपीज में पैसे कितने आएँगे बच्चों, वेरी गुड, टू हंड्रेड पैसे आएँगे, बराबर है। तो टू हंड्रेड पैसे के लिए यहाँ पर फिफ्टी पैसे के कॉइन कितने आएँगे, फिफ्टी प्लस फिफ्टी मतलब यहाँ पर टू कॉइन लिए तो हंड्रेड पैसे हुए, और आपको ऐसे टू कॉइन लेने पड़ेंगे, मतलब फिफ्टी प्लस फिफ्टी प्लस फिफ्टी पैसे प्लस फिफ्टी पैसे, ऐसे आपको फिफ्टी पैसे के फोर कॉइन्स जो है वह एक्सचेंज करने के लिए टू रुपीज के कॉइन के लिए आपको देने पड़ेंगे। ओके, then देखो बच्चों यहाँ पर टेन रुपीज का एक नोट दिया है और टेन रुपीज के नोट का आपको यहाँ पर एक्सचेंज बताना है। जैसे कि फाइव फाइव के जो नोट्स है वह कितने आएँगे, टू नोट्स आएँगे, वेरी गुड। और जैसे कि देखो बच्चों फाइव को फाइव के अगर कॉइन लिए तो भी कितने कॉइन आएँगे, दो ही कॉइन आएँगे। Then अभी देखो यहाँ पर, यहाँ पर नहीं दिया है लेकिन आपको बताना है, जैसे कि वन, वन वन रुपीज के कॉइन कितने आएँगे बच्चों, टेन कॉइन आएँगे। यस, इस प्रकार आपको एक्सचेंज जो है वह आपको एक्सचेंज करना आना चाहिए। ओके, then देखो बच्चों नेक्स्ट एग्जांपल दिया है, यहाँ पर ट्वेंटी रुपीज की यहाँ पर नोट दी है और उसका एक्सचेंज आपको बताना है। जैसे कि देखो one rupee twenty note can be exchange for two rupees, uh, two, uh, sorry, for two rupees ten notes और कॉइन्स। जैसे कि देखो बच्चों इस ट्वेंटी रुपीज के नोट में एक्सचेंज के लिए टेन टेन के टू नोट्स आएँगे या, या फाइव फाइव के जो कॉइन है वह कितने आएँगे, फोर कॉइन आएँगे। यह आपको आना चाहिए। ओके, then देखो बच्चों पेज नंबर 141 पर जो अभी कुछ हमने सीखा, जैसे कि एक्सचेंजिंग Money, पैसे किसे कहते हैं, रुपीज का सिंबल क्या है और एक्सचेंजिंग Money कैसे करते हैं, इस आधार पर आपको पेज नंबर 141 पर आपको कुछ एक्सरसाइज दी है जो अभी हम देखने वाले हैं। देखो बच्चों यहाँ पर पेज नंबर 141 पर आपको मैच the following करके यहाँ पर एक मैच the following दिया है और one is done for you एक आपके यहाँ पर आपको यहाँ पर करके दिया है। जैसे कि 100 की नोट के लिए यहाँ पर ट्वेंटी रुपीज़ के फाइव नोट्स जो है वह एक्सचेंज करके यहाँ पर आपको दिया है। जैसे कि वन हंड्रेड में ट्वेंटी रुपीज़ के कितने नोट्स आते हैं, फाइव नोट्स। इसीलिए यहाँ पर आपको हंड्रेड रुपीज़ की जो जोड़ी है वह आपको यहाँ नीचे जो ट्वेंटी रुपीज़ के फाइव नोट्स दिए हैं उसके साथ आपको यहाँ पर यह जोड़ी लगानी है। Then देखो बच्चों, ट्वेंटी रुपीज़ की नोट दी है और उसका एक्सचेंज जो है वह आपको बताना है। जैसे कि देखो two plus two four, four plus one five, ये आएगा क्या? नहीं। Then देखो five, five plus five ten, ten plus five fifteen, fifteen plus five twenty, मतलब फाइव फाइव के अगर हम फोर नोट्स उसमें एक्सचेंज करते हैं तो वह ट्वेंटी रुपीज़ का एक्सचेंज हुआ। इसीलिए यहाँ पर आपको इस ट्वेंटी रुपीज़ की जोड़ी यहाँ पर दूसरे नंबर के साथ यहाँ पर आपको लगानी है। Then देखो बच्चों, थर्ड एग्जाम्पल दिया है, यहाँ पर फाइव रुपीज़ का नोट दिया है और फाइव रुपीज़ के नोट की आपको एक्सचेंज बतानी है। जैसे कि देखो यहाँ पर पहला दिया है twenty, twenty plus ten thirty, thirty plus ten forty, forty plus ten fifty, means यहाँ पर फिफ्टी रुपीज़ हुई, लेकिन यहाँ पर यह जोड़ी इसके साथ लगेगी क्या? नो। सो देखो फाइव की जोड़ी अभी यहाँ पर सेकंड नंबर पर आपको कुछ कॉइन दिए हैं, जैसे कि टू, टू, टू के, अ, दो कॉइन दिए हैं और वन का एक कॉइन, जैसे कि two plus two four, four plus one five, मतलब यहाँ पर इस फाइव के नोट्स की एक्सचेंज यहाँ पर आपको सेकंड नंबर के जोड़ी के साथ मिलती है। इसीलिए यहाँ पर फाइव की जो नोट है उसकी जोड़ी आपको यहाँ पर दो नंबर के कॉइन्स के साथ यहाँ पर आपको लगा लेनी है। Then देखो बच्चों, फिफ्टी रुपीज़ की यहाँ पर नोट दी है और फिफ्टी रुपीज़ की नोट की यहाँ पर आपको एक्सचेंज करनी है। जैसे कि देखो बच्चों, फिफ्टी रुपीज़ के नोट में अगर हम एक्सचेंज करते हैं तो कौन-कौन से नोट आते हैं, जैसे कि देखो twenty plus ten thirty, thirty plus ten forty और फोर्टी प्लस टेन फिफ्टी। सो इसकी जोड़ी आपको लास्ट के फिफ्टी की, फिफ्टी के नोट की जोड़ी आपको वन नंबर के साथ यहाँ पर आपको लगा लेनी है। Then देखो बच्चों, नेक्स्ट आपको क्वेश्चन दिया है, count and write the amount one is done for you. यहाँ पर आपको सबसे पहले तो काउंट करना है और उसके आगे जो अमाउंट आपको मिलती है वह काउंट करके आपको यहाँ पर लिख लेना है। जैसे कि देखो पहला एग्जाम्पल आपको करके दिया है, फाइव रुपीज़ का कॉइन, टू रुपीज़ का कॉइन, then one rupees का कॉइन और वन रुपीज़ का कॉइन और फिफ्टी पैसे का एक कॉइन। जैसे कि अभी आपको इसकी एडिशन करनी है, काउंट करना है। फाइव प्लस टू कितने होते हैं? Seven, seven plus one eight, हाँ, next seven plus one eight, eight plus one nine, nine के क्या हुए रुपीज, और पैसे कितने हैं फिफ्टी। सो यहाँ पर आपको रुपीज के आगे जो आपको लाइन दी है उसमें नाइन डिजिट लिखना है, और पैसे कितने हुए यहाँ पर फिफ्टी पैसे, इसलिए यहाँ पर पैसे के आगे जो यहाँ पर लाइन दी है उस पर आपको फिफ्टी यह डिजिट लिखना है। सो आंसर क्या आया हमारा नाइन रुपीज फिफ्टी पैसे। इस प्रकार नेक्स्ट एग्जाम्पल देखो आगे दिया है, अभी काउंट करो, फाइव का एक कॉइन, देन टू का एक कॉइन दिया है, देन वन के थ्री कॉइन और फिफ्टी पैसे का एक कॉइन। जैसे कि यहाँ पर देखो अभी five plus two seven, seven plus one eight, eight plus one nine, nine plus one ten, मतलब रुपीज कितने हुए ten. So we will write here ten rupees ten and पैसे, यहाँ पर पैसे का, यहाँ पर पैसे कितने हुए फिफ्टी पैसे का एक कॉइन है, इसलिए यहाँ पर आप, आपको फिफ्टी जो डिजिट है वह पैसे के आगे लिख लेना है। सो इस प्रकार आज हमने एक्सचेंजिंग Money कैसे करते हैं और रुपीज का सिंबल कौन सा है, पैसे का सिंबल कौन सा है, यह आज हमने देखा है। तो सबको बच्चों यह कंसेप्ट समझ में आया है ना? ठीक है, थैंक यू।